नमस्कार मैं हूँ आपके साथ आस्था कोशिक और बहराईच से इस वक की बड़ी ख़बर आ रही है बहराईच के गाउ में एक भेडिये को घेर लिया गया है ये इस वक की बड़ी अपडेट सामने आ रही है बहराईच में युद्ध स्कर पर भेडियों के लिए साथ आपरेशन चल रहा है इस बीच बड़ी अपडेट ये कि एक गाउ में भेडिये को घेर लिया है हिंदू पुर्वा में एक भेडिया घेर लिया गया है आपको बता दे कल भी भेडियों का अटैक हुआ है जिसमें एक बच्चे की मौत हुई है एक बुज़ूर महिला घायल हुई है मुख्य मंत्री ने खुद इसको आपदा घोशित किया है और कहा है कि हर साल पकड़े जाना चाहिए भेडिये को और इसको खबर ये कि बहराईश के हिंदू पुर्वा गाउं में एक बेडिये को गाउवालों ने घेर लिया है सीदे अब आपको लिए चलते हैं हमारे सेवगी राजीव इसको ग्राउंड जीरो पर मौझूद है राजीव क्या ताज़ा अपडेट आपके पास लोगों ने लाठी डंडों से भेडिये को घेरा है क्या प्रशासनिक मदद भी उन तक पहुंच पाई है प्रशासन पहुंच पाया उस लोकेशन तक अदिखी इस वक्त में बाहराई थी मैसी छेतर के उसी हिंदू पुर्वा गाउं में खड़ा हूँ जहां पर आप देख सकते हैं कि सैकलों की संख्या में जो ग्रामीन हैं उन्होंने इस मक्ये के खेत में इस आदम खोर बेडिये को घेर रखा है आपसे कुछ देर पहले इन ग्रामीनों का कहना है कि यहां पर एक बेडिये को देखा गया है जो एक बच्ची को उठाने का प्रयास कर रहा था क्योंकि आज तड़के सुबा करीब चार बजे ही पडोस के गाउं में इस बेडिये ने एक मासूम बच्ची को सिकार बनाया है जिसके चलते बेडिये की हमले में उसकी मौत हुई है ऐसे में कुछ लोग यहां मौजूद हैं जिसे हम बात करने की कोशित करेंगे और इसके साथी साथ आपको दिखाना भी चाहेंगे कि इस वक्त जो बेडिया है वो इधर भागा हुआ है तो आप देख सकते हैं कि चारो तरफ खेतों में जो किशान है जो ग्रामीन है वो लाठी डंडे और भाला लेकर इस वक्त उसको घेर के रखा है बनवा की टीम को भी जानकारी दी गई है और आप देख सकते हैं कि सैकड़ों की संक्या में हम अपने स्वयोगी से चाहेंगे कि चाहें उमाहिलाए हो चाहें ग्रामीन हो वो इस पूरे आपरेशन में जटे हुए है एक बार दादा कहां पर दिखा है भई बेडिया इधर आप देख सकते हैं कि यहां पर सैकड़ों की संख्या में सभी लोग सभी लोग यहां यहां पर इस पूरे मक्य के खेत में लगे हुए हैं ना सिर्फ एक तरफ से बलकि हर तरफ से इसको घेरा गया इस दोरान वनवा की टीम को भी जानकारी दी गई है कि वो यहां पर ततका पाल ड्रोन कैमरे लेकर पहुंचे ताकि यहां पर ग्रामीडों के साथ उसे यहां से बाहर निकलने ना दिया जाया आप सकते हैं कि तमाम लोग यहां पर मौजूद हैं और कहा पर भेडिया देखा था इधर देखा गया था एक घंटे पहले इधर देखा गया घर के पास लेकर भी कड़े हैं और हर तरब से इस पूरे खेत को घर रखा है और कोशिश कर रहे हैं कि जो यह आदम खोर भेडिया बीटे 48 गंटे से इस इलाके में आतन का परियाय बना हुआ है उसको किसी भी कीमत पर पकड़ा जाए क्योंकि पडोस के ही काओं में आज इस भेडिये ने तरके सुबा हमला कर एक मासूम बच्ची को मौत के घाट उता रहा है जिसको लेकर हर वर्ग में नाराजगी देखने को मिल लही है चाहे बड़ा हो बुढ़ा हो या बच्चा हो बाबा कहां दिखा है बेडिया तमाम लोग यहां पर बैठे हैं बेडिये कहां दिखा है इधर अभी मैं आया हूँ आप देख सकते हैं कि यह सर्च ऑपरेशन जो ग्रामीनों का है उन्होंने खुद इस पूरे ऑपरेशन बेडिया की कमान संबाल लग की है क्योंकि वन विभा को कई बार सूचना दी गई जब तक वन विभा की टीम मौके पर पहुंचती है तब तक यह सातिर बेडिया जो है मौके से फरार हो जाता है छेतर से निकल जाता है इसलिए अब ये सर्च ऑपरेशन गॉम्बिंग ऑपरेशन इन ग्रामीनों ने खुद शुरू किया है आप देख सकते हैं कि पूरे गाउं के लोग इस वक्त घरों से निकल कर इस खेट के आसपास आकर खड़े हुए हैं हर तरफ से प्रयास किया जा रहा है चाहे बच्चे हों चाहे बुड़े हों बुजूर्गों सभी लाठी डंडे लेकर भाले लेकर इनके हातों में आप देख सकते हैं कि यह यहाँ पर पहुँचे हैं इनको अब लगता है कि वन भाग के भरोसे यह सर्च आपरेशन नहीं छोला जा सकता अब यह कमान खुद समालनी होगी वरना यह आदम खोर भेडिया किसी दिन इनके बच्चे को भी सिकार बना सकता है आप देख सकते हैं कि एक टीम इधर है आगे पानी भरा हुआ है दूसरे जो ग्रामीड है वो दूसरे छोर पर गेराओ करते हुए नजार आ रहा है बीते एक घंटे से यह प्रयास किया जा रहा है कि किसी भी कीमत पर जब तक वनविभाग की टीम मौके पर न पहुंचे तब तक इस भेडिये को इस शेतर से बाहर नहीं जाने देना है अब देखना ये होगा कि मौके पर ये टीम कप पहुंचती है क्या यहां के लोग ग्रामीड इस भेडिये को पकड़ने में कामयाब होंगे या एक बार फिर ये सातिर भेडिया इनके चंगुल से बाहर जाता हुआ नजर आएगा लगातार भाराइश में हो रहे बेडिये के हमले को लेकर खुद मुख्यमत्री योगिया दितनात्मिया निर्देश दिया है कि जो चाहे भाराइश हो सीतापूर हो बिजनावर हो लखिम पूर हो वहां पर सासन के बड़े अधिकारी ततकाल मौके पर पहुंचे और आसपास के जीलों के विशेसग्यों की टीम मौके पर लगाई जाए ताकि इन आदम खोरों को पकड़ा जा सके और मौतों का सिलसिला जो है उसे रोका जा सके और यही कारण है आप खौप का आलम देख सकते हैं कि न सिर्प ये युवा बलकि पूरे घरों की महिलाएं भी इस वक्त इन खेतों के बॉर्डर पर खड़ी हैं मेडों पर खड़ी हैं और जो दहसत कायम है उसका खत्म होने का इंतजार कर रही है इस दौरान वन भाग की टीम को भी सूचना दी गई है क्योंकि ये बहुत खतरनाक आदम खोर भेडिया इसलिए ग्रामीडों को अप्रेशन भेडिया की जो कमान है वो इन ग्रामीडों ने भी यहाँ पर संभाल ली है उम्मीद जताई जा रही है कि जल्द से जल्द इस भेडिये को पकड़ा जाएगा बिलकुल बिलकुल और लोगों ने ही इस भेडिये को घेर लिया है और महिलाएं भी जोर शोर से पूरी हिम्मत के साथ यहाँ गन्य और मकई के खेतों में जो है वो दिखाई दे रही है लेकिन राजीव सवाल यह है कि क्या कोई प्रशासनिक मदद इन तक पहुँच पाई है ताकि यह जो शेतर जिस पर लोग दावा कर रहे हैं कि अभी भी भेडिया यहां है जल से जल्द उस भेडिये को पकड़ा जा सके लेकिन इस बीच बड़ी अपडेट ही है कि भेडिये ने आज सुबा सुबा एक और हमला किया है जिसमें बच्ची की मौत हो गई है और ब है लाठी डंडा भाला लेकर ये लोग खेतों के चारो तरफ उपस्थित हैं महिलाएं भी इसमें शामिल हैं राजीव हमारे सयोगी लगातार ग्राउंड जीरो से हमें ताजा तस्वीरे दिखा रहे हैं लोगों से बात कर रहे हैं राजीव ये तो लोगों ने अपनी करनेक्ट हो गए हैं एक बार फिर से उनको अपने साथ जोड़ेंगे लेकिन आपको ताजा तस्वीर और अपडेट बता देते हैं आज ही सुबा भेडिये ने एक और हमला किया जिसमें बुजर्ग महिला जो आप तस्वीरों में देख रहे हैं उनको चोटे आई हैं उनका अस्पताल में इलाज चल रहा हैं लेकिन एक बच्ची की मौत भी हो गई है तो बहराइच में भेडियों का आतंक जारी है रात में आदम खोर भेडिये ने अलग अलग जगा तीन हमले किये और इस हमले में एक बच्ची की जान चली गई हमले में बुजर्ग महिला बुरी बच्चों का आतंक है यहां भी हमले शुरू हो गए हैं यहां पर बताय जा रहा है कि बच्चों पर हमला किया लेकिन मां ही भिड़ गई भेडिये से और एक बार फिर से बाचीत की कोशिश करते है राजीव से राजीव बहराईच के हिंदू पुर्वा गाउं में लोगों ने तो घेर लिया है आसपास सबी खेतों को और उनका ये दावाए कि इसी एरिये में हो सकता है लेकिन प्रशासनिक ड्रोन भी है जिनसे साही साही ल पुर्वा तक अभी पहुंची है अधिके फिलाला भी कोई प्रशासनिक मदद इन ग्रामीड को नहीं मील सकी है क्योंकि आपसे कुछ देर पहले ही इन लोगों ने इस बेडिये को देखा है जिसके चलते आप देख सकते हैं कि ये लोग अपने अस्तर से कॉम्बिंग करते हुए नजार आ रहा है आप देख रहा है कि चारो तरफ से ये वेटलैंड है जिसके चारो तरफ से इन लोगों ने गहराओ कर रखा है दूसरी और सैकड़ों की संख्या में ये ग्रामीड है आप देख सकते हैं कि पूरी मेड पर जितने संसाधन ग्रामीड अस्तर पे जु दूसरे छोर पर को नजर आ रहा होगा कि कुछ लोग वहां पर बैठे हुए नजर आ रहा हैं यहीं वह वेट लेन्ड है जहां पर चारों तरप इसको घेर कर रखा गया है इन्तिजार किया जा रहा है कि वन विभाक की टीम यहां पर पहुंचे ताकि आज इस भेडिये को यह तीन से चार किलो मीटर दूर आज सुबा करीब चार बजे ये बेडिया एक गाउं में घुसा और वहां मासूम बच्ची को अपना सिकार बनाया तमाम लोग यहां पर मौजूद हैं अब से कितनी दिर पहले बेडिया किस इलाके में कहां पर दिखा था जी अभी दस मिनट दस और छुप गया है अब देख सकते हैं कि क्योंकि इस जो ये मक्य का खेत है इसके बाद वेटलैंड यानि पानी भरा हुआ है इसके कारण जो ग्रामीड है आपको ये इस पूरे इलाके की मेड़ पर नजर आ रहा है आगे नहीं बढ़ पा रहा है है चारों तरब से ग्रामी हैं उनके साथ टीम यहां पर पहुँच कर एक बार फिर इसे पकड़ने का प्रयाज करें अब देखना यह होगा कि वनुभा की टीम कितनी देर में यहां पहुच पाती है क्या वो तमाम अत्यादूनिक संसादन है चाहे वो धर्मल कैमरा हो या फिट्रोल कैमरा हो उसके जर और यह भी देखा जा सके कि जो इनका दावा है ग्रामिनों का कि वो अभी भी इनी खेतों के बीच में उन्होंने उसे घेर लिया है उसकी सही लोकेशन क्या है और क्या वाकई आज इसको पकड़ा जा सकता है आपका शुक्री अपडेट के लिए आप नजर बनाये रखिए और फिलाल आपको तस्वीरे बता रहे हैं और इन 12 तस्वीरों में आप अब तक की पूरी अपडेट देख पा रहे हैं आज सुबा ही एक बच्ची को मार डाला भेडिये ने फिर से उसने हमला किया तीन अलग अलग जगों पर इस भेडिये ने हमला किया है गाउं बदल र जात किस तरह खतरनाक साबित होई तीन अलग अलग जगों पर इस भेडिये ने हमला किया काले अंधेरे का फायदा उठा कर ड्रोन से निगरानी चल रही है हतियार प्रशासन के पास है भेडिये ने कुल मिला कर दसवा शिकार कर डाला है क्यामरे में दिखाए भेडिया और हर संभव कदम उठाए जाए भेडियों को पकड़ा जाए हमलों को रोका जाए सुरक्षित कैसे रहना है ये भी लोगों को बताया जाए जन प्रतिनिदियों का भी सयोग लिया जाए सरकार ने भेडियों के हमलों को आपदा कोशित कर दिया है और पीड़तों के लिए हर सं मदद के लिए कहा है CM ने वनमंत्री से कहा कि वन विभाग के कर्मियों को बहराई सीतापो, लखीमपूर, पीली भीट, बिजनौर और दूसरे प्रभाविट शेत्रों में लगाएं सभी विभागों की जोईंट पेट्रोलिंग बढ़ाई जाए